अकेले आदमी ने बैंक को लूटा डेविड हाथ में गन लेकर और मुह पर नकाब लगा कर भागता हुआ बैंक के अंदर आया और उसने चिला कर जोर से बोला सभी अपने अपने हाथ उपर कर लो और उसने एक बॉम में से जैसे ही सुई को निकाला तो उसके मुह पर लगा नकाब फट गया और डेविड का पूरा चेहरा लोगों के सामने आ गया फिर वह आगे बढ़ा और दो बैंक के कर्मचारियों को एक तरफ करता है और अपने हाथ के बैंक को बैंक के केशियर को फैंका और उससे बोला जल्दी से सारे पैसे इस बैंक के अंदर डाल दो जाहट में कैशियर जल्दी पैसों को भरने लगा, बैग भरते ही कैशियर ने बैग को केबिन में से बाहर की तरफ, फैका तो वह बैग ऊपर एक पाइप पर अटक गया, डेविड कैशियर से बोला, तुमने ये क्या कर दिया, डेविड उस बैग को फुदक कर पकड़ने का प्रयास करता है, पास में खड़े सभी लोग उसको देख रहे थे, वह कैशियर की तरफ बंदूग तान कर बोला, बैग को उतारो, वरना में तुम्हें जान से मार दूँगा, वह बाहर आकर एक पाइप से बैग को उतारता है, तभी बाहर पुलिस आ जाती है, पुलिस कमि कर बाहर, ले जाने लगा, तभी कमिशनर बोला, जल्दी से बाहर आ जाओ, फिर डेविड रॉबर्ट के सिर पर बंदूग तान कर उसे बाहर ले आता है, सभी पुलिस वाले डेविड की तरफ बंदूग तान लेते हैं, कमिशनर बोला, ये इसके साथ दूसरा कौन है, फि कमिशनर ने कहा तुम लोग अपने आपको हमारे हवाले कर दो लेकिन रॉबर्ट डेविड को उठा कर उस गाड़ी में लेकर बैठ जाता है और गाड़ी को जैसे ही स्टार्ट करता है तो वह स्टार्ट नहीं होती रॉबर्ट एक वायर को पकड़ता है तो डेविड उस पर गोली चलाता है लेकिन वह गोली रॉबर्ट के पैर में लग जाती है डेविड उसे सौरी बोलता है क्या ये लोग पुलिस से बच पाएंगे जानने के लिए वीडियो को लाइक करे